Kindly subscribe my channel and hit on the bell icon for further notification.
Hello बच्चों, मैं मनोज पांडे, आपका अपना दोस्त, आपके अपने channel M S coaching institute में फिर से स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अभी हम लोग class 12th Math में चैप्टर नंबर 5 को कंटिन्यू कर रहे हैं। लास्ट वीडियो तक चैप्टर नंबर 5 के Exercise-5.7 के क्वेश्चन नंबर 14 तक को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। तीन क्वेश्चन बचा था इस एक्सरसाइज का, उन तीनों क्वेश्चन को हम लोग करेंगे कंप्लीट। इसके पहले मैं आपको फिर से याद दिला दूँ कि डिस्क्रिप्शन में जा कर के इस चैप्टर के सारे वीडियोज़ के प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा। साथ साथ चैप्टर नंबर 3 और 4 जो है वो भी कंप्लीट हो चुका है, जो मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट्स का है, उसके भी सारे वीडियोस का लिंक मैं प्लेलिस्ट का आपको दे दूंगा। तो जिस क्वेश्चन, पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है, आप उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को ओपन करके आप सारे सोल्यूशन को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 15 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्या बोल रहा है कि if y is equal to 500 e to power seven x plus six hundred e to the power minus 7x, then show that d2y by dx square is equals to 49y। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आप चाहो तो खुद से भी पॉज करके ट्राई कर सकते हो, नहीं बन रहा है तो आप सोल्यूशन को देखिए। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग नोट कर लेते हैं गिवन में हमको क्या दिया है बच्चों। तो गिवन में हमारे पास है y is equals to 500 e to the power 7x plus 600 e to the power minus 7x। तो देखिए differentiating both side with respect to x, ठीक है, ये आप लिख लेना सेंटेंस, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ। तो d y by d x is equals to 500 constant है, बाहर हो जाएगा। ई टू पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, ई टू पावर एक्स ही होता है, और सेवन एक्स का अलग से करोगे तो इंटू सेवन मिल जाएगा। मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि बहुत आसान है। प्लस 600 कांस्टेंट है, बाहर हो जाएगा, ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स हो जाएगा, और माइनस सेवन का अलग से करेंगे तो माइनस सेवन हो जाएगा। बहुत आसान है। चलिए अरेंज कर लीजिए, चाहे काम करिए, सेवन को हम लोग बाहर ही कर लेते हैं। तो सेवन को बाहर कर लीजिए तो आपको क्या मिलेगा, d sorry d y by d x, सिर्फ अभी हम लोग अरेंज कर रहे हैं, मैं सेवन को बाहर कर लिया, ठीक है, तो आपको मिला क्या, 500 e to power seven x plus six hundred e to power minus seven x. हमको सिंस प्रूफ करने में 49 चाहिए ना, तो दोनों बार में सेवन सेवन बाहर कर लेंगे, हमारा डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, इसलिए इसको मैं डायरेक्ट कॉमन कर लिया। अब again differentiating both side with respect to y, इसके पहले मेरा पेज खत्म हो गया है, तो आप पॉज करके नोट कर लीजिए, फिर हम लोग फर्दर आगे बढ़ते हैं। पॉज करके आप नोट कर लीजिए यहाँ तक।
तो चलिए फिर से हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो अब क्या लिखेंगे भाई, ये लिखेंगे ना d two y upon d x square is equals to seven आपका बाहर था तो इसको सेवन को बाहर ही रहने दीजिए। अब देखिए 500 e to power seven x है तो फिर से 500 बाहर हो जाएगा और e के पावर x का डिफ्रेंशिएशन e के पावर x ही होता है और सेवन एक्स का अलग से करोगे तो फिर से क्या मिलेगा, सेवन मिलेगा, प्लस सिक्स हंड्रेड कांस्टेंट बाहर। अब यहाँ पर क्या है, e to power minus seven x, तो e to power minus seven x का e to power minus seven x और माइनस सेवन एक्स का अलग से फिर से करेंगे तो माइनस सेवन मिलेगा, यही तो मिलेगा। ठीक है बच्चों, अब देखिए थोड़ा सा हम लोग प्रॉब्लम कर लिए। प्रॉब्लम ये कर लिए कि यहाँ पर हमको क्या होना चाहिए, मैं आपको फिर से दिखा दूँ। यहाँ पर बच्चों हम लोग जो सेवन माइन कॉमन किए थे ना, तो यहाँ पर माइनस एक्चुअली बचा ना, ये वाला माइनस तो यहाँ पर रहेगा ना, तो ये वाला माइनस आप लिख लेना, जल्दबाजी में थोड़ा सा गलती होगी उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो ये वाला आपका माइनस यहाँ पर रहेगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अब हम लोग चलिए इसको बस अरेंज कर लेते हैं। तो आपका ये d two y upon d x square is equals to, देखिए फिर से सेवन सेवन दोनों टर्म में है, तो मैं दोनों में से सेवन को बाहर करूँगा तो यहाँ सेवन सेवन क्या हो जाएगा, फोर्टी नाइन हो जाएगा, और ब्रैकेट में यहाँ क्या बचेगा, five hundred e to power seven x, और ये माइनस ये माइनस सब मिलके प्लस हो जाएगा six hundred e to power minus seven x. और देखिए ये वैल्यू किसका है, ये तो गिवन क्वेश्चन में ना y है, ये तो आपका y है, तो आपको क्या मिला, d two y upon d x square is equals to forty nine, और ये वैल्यू y है इसलिए मैं यहाँ पर लिख दी y, और यही तो आपको प्रूफ करना था, हैंस प्रूव। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन नंबर 15 भी हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, पसंद आया हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, जो क्वेश्चन नंबर 16 है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए क्या बोल रहा है, if y is equals to e to power y into x plus one is equals to one, so that d two y by d x square is equals to d y by d x का होल स्क्वायर। ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिख लेते हैं गिवन में हमको क्या दिया है, given y is equals to e to power y into x plus one is equals to one दिया है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन में सॉरी यहाँ पर y वगैरह नहीं दिया है, मैं क्वेश्चन थोड़ा सा रॉन्ग नोट कर दिया, y दिया ही नहीं है। ठीक है, सिंपल आपका दिया है e to power y into x plus one is equals to one दिया है। ठीक है, अब यहाँ से देखिए अगर मैं बोलूँ e के क्योंकि y का टर्म तो यहीं पर है ना, तो हमको y लिखने की यहाँ पर जरूरत ही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हमको क्या मिलेगा, e के power y is equals to one upon x plus one, ऐसे में लिख सकता हूँ क्या, e के पावर y का वैल्यू, क्योंकि देखिए y को सेपरेट करेंगे x को सेपरेट करेंगे तभी तो हम लोग डिफ्रेंशिएशन कर पाएंगे, इसीलिए e के पावर x को हमने लेफ्ट लिखा और इसको डिवाइड कर दिया। अब हम लोग करते हैं both side differentiation with respect to x। ठीक है, तो differentiating both side with respect to x, Differentiating both side with respect to x, तो क्या मिलेगा, ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स होता है, यहाँ के ई के पावर वाई है तो ई टू पावर वाई का ई के पावर वाई और वाई का अलग से करेंगे तो d y by d x, ये तो लिखेंगे इज इक्वल्स टू, और one upon x plus one का डिफ्रेंशिएशन आपको पता है, इसको ऊपर ले जाओगे तो x plus one to power minus one, फिर n x n minus one से आप कर लेना, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, इसका डिफ्रेंशिएशन हम लोग कई बार कर चुके हैं। इसका आंसर क्या आता है, one upon x plus one का स्क्वायर, पता है ना। अरे भाई एक्स प्लस वन को ऊपर ले जाओ तो पावर माइनस वन, फिर n x n minus one तो minus x plus one into minus one minus one minus two, और माइनस टू को फिर से नीचे लाओगे तो प्लस टू हो जाएगा। इस तरीके से ई के power y d y by d x का वैल्यू आपका ये आ गया। आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम लोग ये काम करते हैं, अगर ई के पावर वाई का वैल्यू यहाँ पर पुट कर दें तो हमको क्या मिलेगा, one upon x plus one into d y by d x is equals to minus one upon x plus one का स्क्वायर इम्प्लाइज। अब अगर मैं बोलूँ d y by d x का वैल्यू बताओ तो इससे आप डिवाइड करोगे तो ये एक्स प्लस वन ऊपर चला जाएगा, तो मैं लिख रहा हूँ minus x plus one upon x plus one का square. X plus one x plus one एक कट जाएगा तो क्या आपको मिलेगा, d y upon d x is equals to minus one upon x plus one, यही तो मिलेगा। तो d y by d x का वैल्यू बच्चों हमारा ये आ गया। अब हमको d two y by d x square निकालना है क्योंकि प्रूफ करने में कहीं ना कहीं उसका यूज है। तो again differentiating both side with respect to x, तो हमको क्या मिलेगा, d two y upon d x square is equals to, फिर ये ऊपर जाएगा, फिर n x n minus one से आप करोगे इसको, वही करोगे ना, क्या बोल रहा हूँ ध्यान से देखो, फिर से आप इसको कैसे करोगे, मैं कर ही देता हूँ। तो ये माइनस वन अपनी जगह रहेगा और ये आप ऊपर ले जाओगे तो एक्स प्लस वन के पावर माइनस वन हो जाएगा। अब इसका डिफ्रेंशिएशन अगर आप करते हो, यहीं पर अरेंज कर दिया d y by d x, अब ये ऊपर गया तो माइनस अपनी जगह पर है और एक्स प्लस वन का के पावर माइनस वन हो गया, ऊपर गया तो माइनस वन हो गया। अब अब डिफ्रेंशिएशन अगर आप इसका करते हो तो n x n minus one करेंगे तो ये माइनस माइनस मिलके ये प्लस हो जाएगा और ये एन माइनस वन तो ये माइनस वन हो जाएगा। मतलब आपको एक्चुअल में मिलेगा ये एक्स प्लस वन के पावर माइनस टू, और अगर आप फर्दर इसको नीचे लाते हो तो मिलेगा एक्स प्लस वन का स्क्वायर, यानी d two y by d x square का वैल्यू आपको ये मिल गया। समझ में आ रहा है बच्चों? आ रहा होगा आपको। अब देखिए इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं क्या, d two y by d x square is equal to, अगर हम इसको इसके फॉर्म में लिखूं, किसके फॉर्म में लिखने के लिए बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ d y by d x के फॉर्म में लिखने का। इसको अगर मैं थोड़ा सा अरेंज करके ऐसे लिखना चाहूँ तो लिख सकता हूँ क्या, minus one upon x plus one का स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूँ मैं इसको। देखो ध्यान से भाई, जो प्रूफ करना वो अरेंज करके लाना पड़ेगा ना। तो one upon x plus one का होल स्क्वायर अभी भी ये वही है। देखो अगर आप स्क्वायर करोगे तो ये प्लस हो जाएगा और ये इसका स्क्वायर हो जाएगा। और देखो ये वैल्यू किसका है, ये वैल्यू देखो d y by d x का है कि नहीं, यहाँ से देखो ये वैल्यू किसका है, d y by d x का है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो further d two y upon d x square is equal to, ये वाई हो गया तो ये वाई का स्क्वायर, ठीक है, वाई नहीं sorry d y by d x, तो d y by d x का स्क्वायर, ये d y by d x है देखिए यहाँ से, और इसका स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर हो गया, ठीक है। बच्चों गर्मी बहुत ज़्यादा है इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जा रहा है, तो उसके लिए आप मेरे को माफ़ी चाहिएगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जा रहा है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, माइंड कंसंट्रेट करने में दिक्कत हो रहा है, ठीक है। आपके लिए हम लोग इतना मेहनत से वीडियो बनाते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा अगर पसंद आया हो तो, और कमेंट करके भी बताइए कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए हमारा ये प्रूफ हो गया और ये तो आपको प्रूफ करना था, तो यहाँ पर आप लिख देंगे हैंस प्रूफ। तो बच्चों इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर 16 भी कंप्लीट हो गया। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का वो भी हम लोग कंप्लीट करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं जो क्वेश्चन नंबर 17 है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 17 जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, ये आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए क्या बोल रहा है, if y is equal to tan inverse x का square then show that x square plus one के square into y two plus two x into x square plus one into y one is equal to two. जैसा कि आपको पता है वाई वन का मतलब होता है d y by d x और वाई टू का मतलब होता है d two y by d x square. तो डेफिनेटली हमको ये निकालना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग निकालते हैं, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो गिवन में आपके पास क्या दिया हुआ है, गिवन में आपके पास दिया है y is equals to tan inverse x का स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए differentiating both side with respect to x, तो इसको हम लोग अब वाई वन लिखेंगे d y by d x, या इसको ऐसा लिख लो d y by d x भी लिख लो आप समझने के लिए। तो देखिए सबसे पहले तो x to power n के फॉर्म में तो n x n minus one, ठीक है। तो टू टेन इनवर्स एक्स और टेन इनवर्स एक्स का अलग से करना पड़ेगा, तो d by d x of tan inverse x यही होगा ना। तो y one is equals to two tan inverse x और टेन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन आपको पता है into one upon one plus x square, ये तो आपको पता ही है, ठीक है।
चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अगर करूँ तो हमको क्या मिलेगा, y one into one plus x square, मैं इसको ऐसे लिख लेता हूँ, one plus x square into y one is equals to two tan inverse x. Again differentiating both side with respect to x, तो यहाँ पर देखिए दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन मिल गया, तो मल्टीप्लिकेशन वाला फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो first function into differentiation of second, तो वाई वन का करोगे तो वाई टू हो जाएगा, प्लस सेकेंड फंक्शन को सेम लिखिए इंटू डिफ्रेंशिएशन ऑफ फर्स्ट, तो वन का जीरो और ये आपको क्या मिलेगा, टू एक्स मिलेगा। फिर से देखिए मैं डायरेक्ट कर दिया हूँ क्योंकि आसान सा है। First function into differentiation of second plus second into differentiation of first, तो वन का जीरो और x square two x. Right side का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, टू, और टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon one plus x square, यही तो मिलेगा। चलिए अरेंज कर लेते हैं बच्चों इसको हम लोग। तो देखिए हमको क्या मिलेगा, ये one plus x square into y two plus यहाँ पर करेंगे तो टू एक्स वाई वन मिलेगा is equals to two upon one plus x square. देखिए यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो डायरेक्ट हमको आंसर ही मिल जाएगा। तो यहाँ से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दो बार हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, मैं एक्स स्क्वायर को पहले लिख दिया, वन को बाद में लिख दिया, क्योंकि जो आपको देखिए जो प्रूफ करना है वो इसी फॉर्म में दिया हुआ है, ठीक, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर क्या वाई टू प्लस इस कैसे मल्टीप्लाई करिए तो देखिए आपको जो प्रूफ करना है वही मिल रहा है, टू एक्स और ये एक्स स्क्वायर प्लस वन और into y one is equals to two, और ये तो आपको प्रूफ करना था। देखिए कितना आसानी से अपना आंसर आ गया। तो इस तरीके से हमारा ये प्रूफ हो गया, हैंस प्रूफ। तो बच्चों इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन नंबर 17 भी कंप्लीट हो गया। आई होप इसका भी सोल्यूशन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी हमारा chapter number 3, chapter number 4 and chapter number 5 आज कंप्लीट हो गया। रोलिस थ्योरम, आप अगर ये मेरा वीडियो फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 के लिए देख रहे हैं, मतलब आपका जो सेशन है पढ़ने का 20 और 21 के लिए दिख रहा है, तो इस सेशन में आपको रोलिस थ्योरम नहीं पढ़ना है। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज जो 5.8 है, ठीक है, वो एक्सरसाइज बच्चों आपको पढ़ना ही नहीं है। तो अगर आप इस सेशन के अलावा देखोगे तो अगर ये जैसे ही कि आ जाएगा कि नहीं आपको पढ़ना है तो मैं इसको फिर से करा दूंगा। तो इस सेशन के लिए मैं 5.8 नहीं कराऊंगा, क्योंकि आप फिर से मैं याद दिला दूं कि due to Covid nineteen syllabus C B S E board ने कम कर दिया है, इसलिए हमको 5.8 को नहीं पढ़ना है। तो इस तरीके से आज आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट हुआ। तो चैप्टर हमारा Continuity and Differentiability भी कंप्लीट हो गया। आई होप ये सारे वीडियोज़ आप बहुत इंजॉय किए होंगे। बहुत मेहनत करके आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, इसलिए प्लीज़ अगर पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिए। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिटर हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब हम लोग बच्चों एक नए वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।